Supreme Court ने सोमवार को देश भर में आरोपियों के खिलाफ Bulldozer Action के मामले में सुनवाई की। अदालत ने इसे कानून के खिलाफ बताया और एक सप्ताह बाद सोमवार को अगली सुनवाई की तारीख दी। वहीं इस पर कांग्रेस की ओर से प्रतिक्रिया सामने आई। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. Rajasthan Congress प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने Supreme Court की टिप्पणी को पूरी तरह सही बताया। कांग्रेस नेता ने Supreme Court की टिप्पणी को लेकर प्रदेश की सरकार सहित दूसरे बीजेपी शासित राज्यों की सरकार पर निशाना साधा। वो बोले कि सिर्फ सस्ती लोकप्रियता हासिल करने के लिए राजस्थान और बाकी राज्यों की बीजेपी सरकारें ऐसा काम करती है। Supreme Court में जमियत उलेमा हिंद ने उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान में हालिया Bulldozer Action के खिलाफ ये याचिका दायर की थी। राजस्थान के कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष और लक्ष्मणगढ़ से विधायक डोटासरा Supreme Court की टिप्पणी का स्वागत करते हुए बोले कि Bulldozer Action लेना गलत है। वो आगे बोले कि जब तक कोई भी ऐसा व्यक्ति जिस पर आरोप है वो कोर्ट की नजर में दोषी सिद्ध नहीं हो जाता, तब तक Bulldozer Action लेना गलत है। वहीं इंडिया अलायंस के सहयोगी समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने भी अपने सोशल मीडिया पोस्ट में Supreme Court के फैसले का स्वागत किया। समाजवादी पार्टी सांसद ने लिखा कि अन्याय के बुलडोजर से बड़ा होता है न्याय का तराजू। बता दूं, Bulldozer Action के मामले में Supreme Court ने सोमवार को कहा कि अगर कोई दोषी भी करार दिया जाता है तो भी उसके खिलाफ Bulldozer Action लेना गलत है। आपराधिक कानून में किसी आरोपी के खिलाफ Bulldozer Action कैसे लिया जा सकता है। वहीं कोर्ट ने यह भी कहा कि वो इस मामले को लेकर सभी राज्यों के लिए दिशा निर्देश तैयार करेगा। इस मामले की अगली सुनवाई Supreme Court में 9 सितंबर को होगी।